Dosto Aaj के हमारे इस video का टॉपिक है how to find earthing is good और नॉट. मतलब हमने हमारे electrical सिस्टम के अंदर जो earthing कर रखी है वो सही है या फिर खराब है, वो कैसे पता करेंगे। दोस्तों ये video काफ़ी छोटा होने वाला है, पर ये video उन सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होएगा जो प्रैक्टिकल वर्क कर रहे हैं या फिर कहीं पे interview देने जा रहे हैं। दोस्तों ऐसा क्वेश्चन आपसे interview के अंदर ही पूछा जा सकता है कि earthing सही है या फिर नहीं, इसके लिए हम क्या क्या चीज़ करते हैं, कैसे हम इसको चेक करते हैं, वो बताइए। तो दोस्तों हमको बताना है we generally check earthing with two method, मतलब जो हम earthing को चेक करते हैं कि वो सही है या फिर खराब है, तो उसको हम दो तरीके से करते हैं। नंबर वन जो मेथड है check earth and ground resistance, मतलब हमारा जो earthing होती है उसका हम resistance चेक करते हैं। सेकंड मेथड जो है check earthing with measuring voltage, मतलब कि हम multimeter की सहायता से वोल्टेज को मेजर करके भी आप earthing को चेक कर सकते हैं कि वो सही है या फिर खराब है। तो दोस्तों अब हम एक एक करके इन दोनों मेथड को समझ लेते हैं कि हमारी earthing कब सही होती है और कब खराब होती है। दोस्तों सबसे पहले नंबर वन पॉइंट की बात कर लेते हैं। इसके अंदर दोस्तों जब भी हम earthing को चेक करते हैं, उसका जब resistance को चेक करते हैं ground का, उस समय हमारा कितना resistance परमिसेबल होता है, मतलब जायज होता है, यानी परमिसेबल का मतलब कि हमारा earthing को अलाउ कर सकते हैं, यानी इतना earthing हमारे सिस्टम के लिए सही है। वैसे तो दोस्तों थ्योरिकली हमारा जो resistance होना चाहिए वो जीरो ओम के बिल्कुल पास में होना चाहिए, जीरो ओम या फिर टू ओम के नीचे। पर दोस्तों जो हमारे प्रैक्टिकल फील्ड होता है उस समय हमारे earthing का कितना resistance को अलाउ कर लिया जाता है, तो वो अब हम जान लेते हैं। तो दोस्तों हमारे जो earthing का resistance होता है ये हमारे वोल्टेज और हमारे लोड के हिसाब से वेरी करता है। तो दोस्तों पहले हम इस resistance को देख लेते हैं, उसके बाद में हम वोल्टेज को देखेंगे कि हमारे कितना वोल्टेज को हम अलाउ करते हैं। तो दोस्तों हमारे जो पावर प्लांट होते हैं जहाँ पे बिजली बनाई जाती है वहाँ पे earthing का resistance max to max 0.5 ohm जा सकता है, मतलब कि वहाँ पे earthing का resistance 0.5 ओम तक ही होना चाहिए या फिर इसके नीचे होना चाहिए। इसके बाद में दोस्तों सब स्टेशन की बात करें तो सब स्टेशन के अंदर हमारा टू ओम या फिर उसके नीचे resistance होना चाहिए। इसके बाद में दोस्तों हमारे एल टी पोल मतलब low tension line, low voltage की लाइन के जो पोल होते हैं वहाँ पे हमारा पाँच ओम resistance होना चाहिए earthing का या फिर इसके नीचे होना चाहिए। इसके बाद में दोस्तों हमारे जो एच टी टावर होते हैं, मतलब कि हमारी जो हाई टेंशन लाइन होती है उसके अंदर हमारे earthing का resistance दस ओम या दस ओम के नीचे ही होना चाहिए। इसके बाद में दोस्तों हमारे डोमेस्टिक लोड है, डोमेस्टिक लोड के अंदर हमारा जो resistance है वो आठ ओम या फिर इसके नीचे होना चाहिए। डोमेस्टिक लोड के अंदर हम हमारे घर की बात करें तो हमारे घर के अंदर जो resistance है earthing का वो आठ ओम या फिर इसके नीचे ही होना चाहिए। अगर ये इसके ऊपर जाता है तो ये हमारे लिए खतरे का संकेत है। तो दोस्तों अब हम सेकंड पॉइंट की बात कर लेते हैं, check earthing with measuring voltage की हम वोल्टेज को मेजर करके भी earthing को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों जब आप interview के अंदर ये लाइन बोलोगे, सेकंड लाइन बोलोगे कि हम वोल्टेज को चेक करके भी earthing को पता कर सकते हैं कि earthing सही है नहीं है, तो वो आपसे रिपीट में क्वेश्चन करेंगे कि आप किस तरीके से करोगे। तब उस समय आपको आंसर देना है we can check voltage between neutral and earth point, मतलब कि हम जो हमारा न्यूट्रल पॉइंट है उस न्यूट्रल पॉइंट और अर्थ का पॉइंट, इन दोनों के बीच में एसी वोल्टेज को चेक करेंगे। तो दोस्तों न्यूट्रल और earthing के बीच में वोल्टेज को चेक करने से हमको कैसे पता चलेगा कि हमारी earthing सही है या फिर खराब है। दोस्तों ये लाइन काफ़ी जरूरी है, इसको आप समझ लीजिए। कहीं पे आप interview देने जाओगे या फिर आप कहीं पे वर्क कर रहे हो तो भी आपके लिए काफ़ी जरूरी लाइन है। दोस्तों इस लाइन के अंदर ये लिखा हुआ है, जैसे मैंने भी आपको बताया था कि हम न्यूट्रल और earthing पॉइंट के बीच में वोल्टेज को चेक करेंगे। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है theoretically voltage difference between neutral and earthing will be zero, मतलब कि हमारे जो थ्योरिकली मतलब कि हमारी जो कॉपी किताबें कहती है वो कहती है कि हमारा जो न्यूट्रल पॉइंट है और हमारा जो earthing का पॉइंट है, इन दोनों के बीच में हम वोल्टेज को चेक करेंगे तो वो जीरो आना चाहिए। ठीक है, ये हमारी थ्योरी कहती है और ये प्रैक्टिकल में भी बोलना है आपको कि हमारी थ्योरी तो ऐसा ही कहती है, पर हम जब प्रैक्टिकली वर्क करते हैं तब हम दो से लेके चार एसी वोल्टेज को सही मान के चलते हैं।
मतलब कि हमारा earthing और न्यूट्रल के बीच में दो से चार वोल्टेज के बीच में आ रहा है तो हम उसको सही मान के चलेंगे, पर इसके ऊपर अगर बढ़ता है कि हमारा चार वोल्टेज से ज़्यादा जा रहा है तो हम उस समय उसको खराब मान के चलेंगे। दोस्तों इस चीज़ को ध्यान रखिएगा और इस लाइन को जरूर बोलिएगा interview में, क्योंकि अगर आप interview के अंदर सिर्फ इतना सा बोल दोगे कि हमारा earthing और न्यूट्रल के बीच में वोल्टेज जीरो होना चाहिए तो वो ये समझ जाएंगे कि आपको प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है, क्योंकि जब हम प्रैक्टिकली जाते हैं वर्क करते हैं तो उस समय हमको पता चलता है कि हमारा वोल्टेज जो है जीरो होता ही नहीं है, जीरो करना काफ़ी मुश्किल है। ये हमारी इस video की आखिरी लाइन है, it we get closer than zero voltage that mean having good earthing. मतलब कि हमारे न्यूट्रल और earthing के बीच में जितना वोल्टेज जीरो के पास में होगा, मतलब क्लोजर, मतलब जितना जीरो के पास में होगा उतनी हमारी earthing को हम प्रॉपर मानते हैं। अगर जीरो होगा तो वो हमारी सबसे बेस्ट earthing कहलाएगी। तो दोस्तों उम्मीद है कि छोटे से video से आपको कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी। दोस्तों अगर आप earthing से जुड़ी और भी नॉलेज लेना चाहते हो तो मैंने हमारी वेबसाइट पे एक पोस्ट लिख रखी है जो कि earthing से जुड़ी है, आप वो जाके पढ़ सकते हो। इसके लिए आप जाके गूगल पे सर्च मार सकते हो इंजीनियरिंग दोस्त डॉट कॉम। दोस्तों वहाँ पे आपको earthing के अलावा electrical और मैकेनिकल से जुड़ी और भी काफ़ी सारी पोस्टें मिलेगी। और दोस्तों वहाँ पे जो भी आपको आर्टिकल मिलेंगे वो इतने आसान शब्दों में होंगे कि वहाँ पे कोई आठवीं दसवीं क्लास के लड़के भी जाके उनको पढ़ते हैं तो वो भी अच्छे से electrical और मैकेनिकल समझ जाएंगे। तो दोस्तों एक बार आप हमारी वेबसाइट से जरूर जुड़िए, इसके लिए आप जाके गूगल पे सर्च मार सकते हो इंजीनियरिंग दोस्त डॉट कॉम। और दोस्तों आपको वेबसाइट कैसी लगी प्लीज़ वहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताना। अगर आपको कोई भी सवाल इस video के प्रति या फिर electrical से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। electrical वीडियो अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।